नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फाइनली जो है Jharkhand सरकार के द्वारा जो Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से जो आपका ANM/GNM का जो कोर्स होता है उसमें जो आपका एडमिशन होता है तो उसके लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म की जो डेट है वो रिलीज़ कर दी गई है कि आप एप्लीकेशन फॉर्म कब से भर सकते हो। तो फाइनली आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक नोटिस देखने को मिल रहा होगा स्क्रीन पर। तो इसमें जो इसकी आवेदन की डेट रखी गई है ANM/GNM के लिए वो रखी गई है 3 नवंबर। जी हाँ, 3 नवंबर से लेकर 15 नवंबर तक जो है आप ऑनलाइन आवेदन पत्र भर सकते हो। और आवेदन पत्र भरने में अगर कोई दिक्कत हो जाती है या कोई किसी भी प्रकार की आपको अगर कोई गलती हो जाती है तो आप उसे 16 नवंबर से लेकर 17 नवंबर 2021 तक जो है वो संशोधन कर सकते हो। जी हाँ, ऑनलाइन आवेदन के समय जो है आपको जो है क्या देना होगा, रंगीन फोटोग्राफ जिसमें कि चेहरे के साथ साथ दोनों कान स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए तथा एडिटेड नहीं होना चाहिए, हस्ताक्षर ये होना चाहिए। ये बाएं हाथ के अंगूठे का निशान जो है वो आपका लगेगा, बाएं अंगूठे का। और दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए अपलोड करें। ऑनलाइन आवेदन करते समय प्रिंट आउट जो है वो कार्यालय नहीं भेजा जाएगा। जी हाँ, आपको अपना जो है एक प्रिंट आउट भी निकाल लेना है। और परीक्षा केंद्र, ये परीक्षा की तिथि की बात करें तो वो NSE will be conducted online exam centre जो है वो रांची, बोकारो, धनबाद, दुमका, हजारीबाग, डाल्टनगंज, जमशेदपुर और चाईबासा जैसे शहरों में लिया जाएगा। जी हाँ, और परीक्षा की अगर ऑनलाइन की बात करें तो परीक्षा जो है आपका नवंबर माह में ले लिया जाएगा, नवंबर में, और वो होगी सीबीटी मोड यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है आपका एग्ज़ाम। और एडमिट कार्ड जो है वो ऑनलाइन आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। और वो जो है आप अपनी जो ऑफिशियल वेबसाइट है JCCB की या फिर एनएससी की, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। परीक्षा शुल्क की बात करें तो यहाँ पे जो परीक्षा शुल्क रखा गया है वो 450 यानी कि 450 रखा गया है। आपको कैसे पे करना है, credit card, debit card, net banking या यूपीआई के माध्यम से जो है आप पे कर सकते हो। परीक्षा का स्तर क्या होगा तो प्रतिभागियों को बता दूं कि 150 अंकों की जो है आपकी परीक्षा होगी। अंग्रेजी इंटरमीडिएट स्तरीय 30 अंकों की, ये भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान व गणित मैट्रिक स्तरीय की बात करें तो 30 अंकों की होगी। सभी विषय जो है अंग्रेजी को छोड़कर सभी विषय जो है अंग्रेजी और हिंदी दोनों में दिए जाएंगे, सिर्फ अंग्रेजी को छोड़कर। मेधा सूची की बात कर लेते हैं कि आपकी जो मेधा सूची है वो कैसी तैयार होगी। मान लीजिए कि अगर आप में से किसी स्टूडेंट का सेम नंबर आ जाता है, 25-25 मान लीजिए नंबर आ गया, तो किस स्टूडेंट को जो है वो लिया जाएगा एडमिशन के समय, तो जिसका जो है वो बायो में सबसे अधिक होगा उन्हीं को जो है लिया जाएगा सिलेक्शन के समय। अब बात कर लेते हैं कि एनएम के लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं और जीएनएम के लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो है एएनएम के लिए। एएनएम के लिए वे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो कि जिनका मिनिमम एज सत्रह साल हो। जी हाँ सत्रह साल हो मिनिमम और बिफोर इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर से जो है आपका जो है पहले सत्रह साल हो जाना चाहिए एडमिशन लेने के समय। The maximum age for admission पैंतीस ईयर, यानी कि थर्टी फाइव ईयर जो है तक जो है आपका एज है तो चलेगा। The minimum educational requirements भी होना चाहिए ten plus two in arts में होना चाहिए। Math, physics, chemistry, biology, political science, sociology, ये सारे सब्जेक्ट जो है वो चलेंगे। बहुत सारे यहाँ पे आपको सब्जेक्ट देखने को मिल रहे होंगे। अब बात कर लेते हैं कि इसके अलावा क्या चाहिए। तो इसके अलावा चाहिए स्टूडेंट सेल भी मेडिकली फिट होना चाहिए, जो है आप जो है फिट फाट होने चाहिए। वहीं student qualified ten plus two arts और साइंस, यानी कि आप आर्ट्स या साइंस में किसी में भी हो तो आप ए एन एम का फॉर्म जो है वो अप्लाई कर सकते हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जी एन एम की बात कर लेते हैं, जिन्हें जी एन एम में मिनिमम एज जो चाहिए वह भी सेम ए एन एम की तरह ही चाहिए, सत्रह साल से लेके पैंतीस साल तक। This is no age bar, no age bar for जो है A N M L H V. Minimum education की बात करें तो टेन प्लस टू कास्ट जो होना चाहिए, क्लास जो होना चाहिए पास होना चाहिए, साइंस होना चाहिए, पी सी बी होना चाहिए, विथ जो इंग्लिश होना चाहिए और विथ एग्रीगेट जो है फोर्टी परसेंट मार्क, यानी कि जो आपका कम से कम ट्वेल्थ में मार्क्स होना चाहिए वो चालीस परसेंट होना चाहिए। और इसके अलावा जो है ये सारी जो क्वालिफिकेशन है वो आपको लगने वाली है। तो मैंने डेट बता दिया, तीन नवंबर से लेकर पंद्रह नवंबर तक जो है वो आप अप्लाई कर सकते हो। और मान लीजिए कि अप्लाई करने में किसी भी तरह की आपकी अगर कोई गलती हो जाती है तो आप उसे जो है सोलह से सत्रह तक आप सुधार कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कुछ भी पूछना हो तो कमेंट में पूछ सकते हो। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।